Hello student, welcome to Barrackpore Senate Public Higher Secondary School. विषय हिंदी कक्षा पाँच, पाठ बारह, गागर में सागर। पाठ परिचय। प्रस्तुत पाठ कबीरदास और रहीम दास के दोहों का संकलन है। कबीरदास और रहीम दास जी दोनों ही महान कवि और समाज सुधारक थे। इन्होंने नैतिकता और समाज में फैली बुराइयों पर अपने विचार अपने रचनाओं के माध्यम से प्रकट किए हैं। आज हम इन्हीं के द्वारा लिखे गए कुछ दोहों का अध्ययन करेंगे। कबीरदास का संक्षिप्त जीवन परिचय। कबीरदास का जन्म संवत 1455 सन तेरह ईस्वी में हुआ था। जनश्रुति के अनुसार उनका जन्म एक विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ था, जिसने लोकलाज के भय से उन्हें त्याग दिया। एक जुलाहा दंपति को ये लहरतारा नामक तालाब के किनारे पड़े हुए मिले, जिसने उनका लाल लालन पालन किया। वे ही कबीर के माता पिता कहलाए। इनके नाम थे नीमा और नीरू। कबीर की मृत्यु 120 वर्ष की आयु में संवत 1575 1518 ईस्वी में मगहर में हुई थी। कबीर के दोहे। पहला दोहा है, कबीरा ते नर अंध है, गुरु को कहते और, हरि रूठे गुरु ठौर है, गुरु रूठे नहीं ठौर। अर्थात वे लोग अंधे हैं और मूर्ख हैं जो गुरु की महिमा को नहीं समझ पाते। अगर ईश्वर आपसे रूठ जाए तो गुरु का सहारा होता है, लेकिन अगर गुरु आपसे रूठ गया तो दुनिया में कहीं आपका सहारा नहीं है। दूसरा दोहा है, रात गंवाई सोए के दिवस गंवाया खाए, हीरा जन्म अमोल था कौड़ी बदले जाए। अर्थात रात नींद में नष्ट कर दी, सोते रहे, सारे दिन में भोजन से ही फुर्सत नहीं मिली। यह मनुष्य जन्म हीरे के समान बहुमूल्य है जिसे तुमने व्यर्थ कर दिया, कुछ सार्थक किया नहीं तो जीवन का क्या मूल्य बचा। इस प्रकार हमारा हीरा जैसा जन्म कौड़ी के मोल हो गया। अगली पंक्तियाँ हैं, जैसा भोजन खाइए वैसा ही मन होए, जैसा पानी पीजिए तैसी बानी सोए। अर्थात संत शिरोमणि कबीरदास जी कहते हैं कि जैसा भोजन करोगे वैसा ही मन का निर्माण होगा और जैसा जल पियोगे वैसी ही वाणी होगी। अर्थात शुद्ध सात्विक आहार तथा पवित्र जल से मन और वाणी पवित्र होते हैं। इसी प्रकार जो जैसी संगति करता है वैसा ही बन जाता है।
अगला है, मूरख को समुझावते ज्ञान गाठिका जाए, कोयला होए न उजला सौ मन साबुन लाए। अर्थात बार बार मूर्ख को समझाने के बाद भी अगर वो समझता ही नहीं, कभी कभी यह बात मूर्ख को समझाने वालों के समझ में ही नहीं आती, वो बार बार फिर से मूर्ख को समझाने की कोशिश करते हैं और अपनी एनर्जी व्यर्थ में ही खर्च करते हैं। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार कोयले पर चाहे सौ मन साबुन रगड़िए, परंतु कोयला तो काला ही रहेगा, वो कभी भी उजला नहीं हो सकता। उसी प्रकार मूर्ख व्यक्ति को अच्छी और ज्ञान की बातें बताने से उस पर तो कोई असर नहीं पड़ता, कोई बदलाव नहीं आता, बल्कि समझाने वाले का समय और श्रम दोनों ही व्यर्थ जाता है। दोहे की अगली पंक्तियाँ हैं, शब्द संहारे बोलिए, शब्द के हाथ न पाँव, एक शब्द औषधि करे, एक शब्द करे घाव। अर्थात कबीरदास जी कह रहे हैं कि अपने मुँह से कोई भी शब्द निकालने से पहले सोच विचार लीजिए, क्योंकि एक शब्द इंसान को दवा का काम करता है। इंसान के लिए एक अच्छा शब्द दवा का काम करता है और उसके विपरीत कोई ऐसा कटु शब्द हमारे मुँह से जो निकल जाता है वो इंसान के मन में घाव बना देता है। शब्द को, को का कोई हाथ पैर नहीं होता, वो तो खुद चल चला नहीं जाता, बल्कि उसका बोलना हमारी इच्छा पर निर्भर करता है, इसलिए हमें सोच विचार कर बोलना चाहिए। रह, रहीम दास का संक्षिप्त जीवन परिचय। रहीम दास का जन्म 17 दिसंबर सन 1556 ईस्वी में लाहौर में हुआ था। उनके पिता का नाम बैरम खां और माता का नाम सुल्ताना बेगम था। रहीम दास अकबर के दरबार में नौ रत्नों में से एक थे। यह हिंदी के प्रसिद्ध कवि हैं। रहीम दास कई भाषाओं के ज्ञाता थे। उनकी रचनाओं में भक्ति भाव की प्रधानता है। रहीम की ग्यारह रचनाएँ प्रसिद्ध हैं। इनकी मृत्यु सत्तर वर्ष की आयु में 1626 ईस्वी में हुई थी। रहीम के दोहे। रूठे सुजन मनाइए, जो रूठे सौ बार, रहीमन फिर फिर पोइए, टूटे मुक्ताहार। रहीम दास जी कहते हैं, यदि आपका प्रिय मित्र सौ बार भी रूठे तो रूठे हुए प्रिय मित्र को बार बार मनाना चाहिए, क्योंकि यदि मोतियों की माला टूट जाए तो उन मोतियों को एक बार फिर से धागे में पिरो लेना चाहिए। मित्रता में कोई छोटा या बड़ा नहीं होता। छोटी मोटी बातें, बातों के प्रभाव में आकर मित्रता को तोड़ना सही नहीं है।
अगली पंक्तियाँ हैं, जो रहीम उत्तम प्रकृत का करी सकत कुसंग, चंदन बिस व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग। रहीमदास जी कहते हैं, जो अच्छे स्वभाव के मनुष्य होते हैं उनके ऊपर बुरी संगति का कोई भी असर नहीं पड़ता है, उनको बुरी संगति भी बिगाड़ नहीं पाती है। जिस प्रकार जहरीले सांप चंदन के वृक्ष से लिपटे रहने पर भी उस पर, उस वृक्ष पर कोई भी जहरीला प्रभाव नहीं पड़ता है। तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियहि न पान, कही रहीम पर काज हित संपत्ति सचहि सुजान। जिस तरह से पेड़ या वृक्ष अपने फल स्वयं नहीं खाते और तालाब भी अपना पानी स्वयं नहीं पीते हैं, ठीक उसी प्रकार अच्छे और सज्जन व्यक्ति भी दूसरों के कार्य के लिए अर्थात परोपकार के लिए या भलाई के लिए धन संपत्ति को संचित या एकत्रित करते हैं। बड़े बड़ाई ना करे, बड़े न बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मेरे मोल। अर्थात जो सचमुच बड़े होते हैं वे अपनी बड़ाई कभी भी नहीं करते हैं और न ही अपने मुंह से बड़े बड़े बोल बोलते हैं। वे कहते हैं कि जिस प्रकार हीरा ये कभी नहीं कहता कि मेरा मोल लाख टका है, लाख रुपए का मैं हूँ, मैं बहुमूल्य हूँ, उसी प्रकार सज्जन लोग भी अपना, अपनी बड़ाई खुद से नहीं करते हैं। रहीमन निज मन की व्यथा मन ही राखो गोय, सुनी अठिलई हैं लोग सब बाटी न लय हैं कोय। दोहे की अंतिम पंक्तियों में रहीम जी कहते हैं, अपने मन की पीड़ा, अपने मन की व्यथा को जितना हो सके अपने मन में ही रखो तो ये अच्छा होगा, क्योंकि दूसरे लोग हमारे कष्ट को सुन करके मजाक उड़ाते हैं, हंसते हैं, वो हमारा कष्ट दूर नहीं कर सकते, बल्कि सुन करके उपहास करते हैं। यहाँ कोई किसी की सहायता करने वाला नहीं है, न ही कोई सही रास्ता बताने वाला है। धन्यवाद।